भगवान का शरीर, इनका शरीर पंच महाभूत से नहीं बनता। तो ये श्री कृष्ण देवकी से पैदा हुए, ये गलत खबर है। देवकी नंदन है, वासुदेव है, वसुदेव सुत है, शास्त्र कह रहे हैं। ये गलत है? नहीं, गलत नहीं है। फिर ये मां के पेट में नहीं गए, ये भी तो लिखा है भागवत में, आपने सुना नहीं, समझा नहीं भागवत। भगवान अपि विश्वात्मा भक्ता नाम भयंकर आविवेशांश भागेन मन आनक दुंदुभे। दसम स्कंद के दूसरे अध्याय का सोलहवां श्लोक। भगवान वसुदेव के मन में गए, मन आनक दुंदुभे। भागवत में लिखा है मन में गए, मन में, पेट में नहीं। और वसुदेव के, वसुदेव के गर्भाशय थोड़े ही है, मन में गए। फिर उसके बाद गर्भे च वायुना पूर्णे निर्लिप्तो भगवान स्वयं। देवकी के पेट में गए ना, फिर देवकी के मन में गए। और पेट में क्या हुआ? पेट बढ़ता गया संसारी मां की तरह। हां, वो कैसे? गर्भे च वायुना पूर्णे, वो भगवान ने मन में बैठ के और पेट को हवा भरते गए। उसमें एक महीने का हो गया, आ, दो महीने का हो गया, फिर एक बार। जैसे आप लोग फुटबॉल वगैरह में हवा भरते हैं, हृत पद्म कोशे देवक्या अधिष्ठानम चकार। हृत पद्म कोशे, हृदय में देवकी के भगवान आराम से बैठे हैं मुस्कुराते हुए, और वहीं से योग माया से कह दिया कि मां को ऐसी फीलिंग कराते जाओ कि हमारे बच्चा और बड़ा हो गया, और बड़ा हो गया, अब उसमें यो हो रहा है, अब बच्चा जीवित है। उसी प्रकार की फीलिंग जैसे संसारी मां को होती है, उल्टी उल्टी सब ऐसे करते जाओ।
जरा भी डाउट ना हो मां को कि कोई चमत्कार हो रहा है पेट में, हाँ फिर तो लीला बिगड़ जाएगी। मां को वरदान दिया था भगवान ने। ये एक सुतपा नाम के प्रजापति थे और पृश्नि नाम की उनकी श्रीमती थी। तो पृश्नि और सुतपा इन दोनों ने घोर तप किया। बारह हजार देव वर्ष, एक हजार देवताओं का वर्ष हमारे तीन लाख साठ हजार वर्ष के बराबर होता है। तो बारह हजार वर्ष तैतालीस लाख बीस हजार वर्ष का हुआ। इतने दिन तक पृश्नि और सुतपा प्रजापति ने तप किया तो भगवान प्रकट हुए। भगवान ने कहा वर मांगो, आप सरी का पुत्र चाहते हैं हम लोग। ये स्वयंभू मनवंतर की बात है। आप सरी का पुत्र चाहते हैं। भगवान ने बड़े मुस्कुराते हुए बिना सोचे विचारे ऐसे ही जैसे कोई औंघा के उठे, उन्होंने कहा दिया जाओ दिया। अब भगवान चले गए अपने लोक को और सोचने लगे कि मेरे शरीर का पुत्र कौन है भला, मैं कहां से लाऊं? अरे भगवान के बराबर तो कोई होता नहीं। न तत्समश्चाभ्यधिकश्च दृश्यते, वेद कहता है श्वेताश्वतरोपनिषद छठवें अध्याय का आठवां मंत्र। न भगवान के बराबर कोई है, न उनसे बड़ा कोई है। अर्जुन से भी भगवान ने कहा न तत्समोस्त्यभ्यधिका कुतोन्य, हे श्री कृष्ण तुम्हारे समान ही कोई नहीं है, बड़ा क्या होगा, अधिक क्या होगा। ग्यारहवें अध्याय का तैतालीसवां श्लोक। तो अगर आप भगवान ने कह दिया कि अपने समान सामान देंगे, बेटा देंगे और नहीं दे सकते, तो फिर कानून यह है कि अपने आप को तीन बार दो, प्रायश्चित करो। क्यों ऐसा कहा कि अपने समान पुत्र तुमको देंगे?
ये गलती किया तुमने तो इसका दंड भोगो, तीन बार बेटे बनो। तो एक बार पृश्नि और सुतपा से पृश्नि गर्भ नाम के पुत्र रूप में भगवान आए। उसके दूसरे जन्म में अदिति और कश्यप, ये माँ बाप, उनसे उपेंद्र अवतार हुआ बामन का। और तीसरे जन्म में वसुदेव देवकी के यहाँ एक कृष्ण अवतार हुआ। तीन जन्म तक भोगना पड़ा। हा? तो वो पहले वसुदेव के मन में गए, फिर देवकी के मन में गए, और फिर क्या हुआ? विष्णु सर्वगुहाशय आविरासीत यथा प्राच्याम दिशीन्दुरिव पुष्कला। जब बाकायदा टाइम पूरा हो गया, संसार में जैसे होता है माओ के यहां, तो आविरासीत सामने खड़े हो गए आके। पेट से निकले नहीं, क्या निकलते, पेट में तो हवा थी, वो हवा निकल गई। और वो बाहर से कहीं दीवार तोड़ के फोड़ के नहीं, वो तो सर्वव्यापक है ना, उनको कहीं से आना नहीं है कि वो छेद हो गया जेल की दीवार में ऐसे जब आए तो ऐसा नहीं, वो तो सब जगह रहते हैं। वहीं खड़े हो गए सोलह वर्ष के। तमद्भुतम बालकमम्बुजे क्षणम चतुर्भुजम शंख गदार्जुदायुधम। दसम स्कंद के तीसरे अध्याय का नौवां श्लोक। चार भुजा से पीतांबर पहने, हम लोग तो नंगे पैदा हुए ना, ऐसा नहीं पेट से थोड़े ही आए, वो तो एकदम प्रकट हो गए। तो पीतांबर पहने, सब जेवर पहने, मुकुट लगाए, शंख चक्र गदा पद्म, और सोलह वर्ष के ये चक्र लेके अगर माँ के पेट में खड़े हो जाए कोई तो तो माँ के पेट का ऑपरेशन हो जाए एक सेकंड में। अनंत कोट सूरज के समान धार है चक्र में। तो बाहर आ गए तो देवकी को अब मालूम हो गया, अरे ये गड़बड़ है, ये तो हमारा बाप है। अरे हमने तो बेटा मांगा था, स्तुति किया वसुदेव ने पहले। त्वत्पोस्त जन्म स्थिति संयमान विभो वदन्त्यनीहा दगुणाद विक्रिया त्वयीश्वरे ब्रह्मणि नो विरुध्यते त्वदाश्रयत्वादुपचर्यते गुणैः। दसम स्कंद के तीसरे अध्याय का उनतीसवां श्लोक। वसुदेव जी कहते हैं, महाराज मैंने सुना है कि आपके कोई इच्छा नहीं है। भगवान ने सिर हिलाया, हाँ। आप में गुण भी नहीं है, सत्वगुण रजोगुण तमोगुण, हाँ नहीं है, वो तो माया है, वो हमारे अंदर क्यों रहेंगे। अच्छा, और आप कुछ करते धरते नहीं है, अकर्ता है। हाँ हम कुछ नहीं करते, क्यों करें, हमें कोई पाना है क्या? तो फिर ये सृष्टि कौन करता है? मैं। सृष्टि की रक्षा कौन करता है? मैं। सृष्टि का प्रलय कौन करता है? मैं। आप तो कहते हैं हम कुछ नहीं करते और हमारे अंदर गुण भी नहीं है और हमारी इच्छा भी नहीं है। हाँ वो भी ठीक है, ये भी ठीक है। हे महाराज, आपको कोई नहीं जान सकता, दो विरोधी धर्म है आप में, तो विरुद्ध धर्मी है भगवान। निराकार साकार, निर्गुण सगुण, निर्विशेष सविशेष, कर्ता अकर्ता, और सब में सबसे बाहर, सर्वव्यापक, न्यायी भी, कृपालु भी, और संघर्ता भी, सृष्टिकर्ता भी, अकर्ता भी, सब प्रकार के धर्म आप में हैं। हाँ, हो गई उनकी स्तुति। अब देवकी खड़ी हुई। रूपम यत्तत् प्राहुरव्यक्तमाद्यम। आप तो जो अव्यक्त थे वो व्यक्त हो गए। ब्रह्म ज्योतिर्निर्गुणम निर्विकारम सत्ता मात्रम निर्विशेषम निरीहम सत्वम साक्षात विष्णुरध्यात्म दीपा। बड़ी लंबी लंबी व्याख्या है इन श्लोकों की, आप संक्षेप में समझ लीजिए। आप वगैरह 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 भगवान हैं। देवकी ने भी कर दिया स्तुति।
इसके बाद देवकी ने मन में कहा कि क्यों जी आप भगवान हैं तो आप तो सबके पिता हैं। हाँ, अमृतत्व पुत्रा, वेद कहता है सब जीव भगवान के पुत्र हैं। <clears throat> तो मैंने तो बेटा मांगा था, हमने बाप थोड़े मांगा था, आप कैसे आ गए? भगवान ने मने से जवाब दे दिया। उन्होंने कहा ऐसा है ना कि अगर मैं इस रूप में ना आता और डायरेक्ट छोटा सा बच्चा बन जाता तो तुमको डाउट होता कि ये वही है कि वो नहीं है, इसलिए पहले मैंने अपना परिचय दे दिया कि मैं वही हूं जिसने वरदान दिया था, अब तुम्हारी जो आज्ञा हो मैं उसका पालन करूंगा। तो उन्होंने कहा उपसंहर विश्वात्मन नदो रूपम अलौकिकम, ये अलौकिक रूप महाराज संवरण कर लीजिए और छोटे से शिशु बन जाइए, छोटे से। दसवां स्कंद के तीसरे अध्याय का तीसवां श्लोक। तो भगवान ने कहा हो लो बन जाते हैं, छोटे से बन गए। अब लीला शुरू हुई। तो अब आप लोग समझ गए, भगवान का शरीर पेट में नहीं बना, ये भगवान बाहर से प्रकट हुए, इसलिए मरने का सवाल ही नहीं। जब पैदा ही नहीं हुए पेट से तो मरने का सवाल कहां से आएगा? इसलिए जब भगवान अलक्षित हुए, ग्यारहवें स्कंद के इकतीसवें अध्याय का छठवां श्लोक, तो योग धारणयाग्नेया दग्ध्वा धामा विशत्स्वकम लोकाभिरामं स्वतनुम धारणा ध्यान मंगलाम। भगवान फिर उसी रूप में, जिस रूप में आए थे चार भुजा से, उसी रूप में भगवान अलक्षित हो गए। भगवान का शरीर दिव्य है।